मुझे अपने काम से प्यार है, ठोड़ी तलवार बाजी का उभ्यास कर लेती हूँ नमस्कार, मैं यहाँ पर डॉक्टरी जाज करने के लिए आई हूँ पहले मुझे दिखाओ की इसके अंदर क्या है नहीं, हमें ऐसे डॉक्टरी की जरूरत नहीं है, इसलिए यहाँ से जाओ नहीं, मुझे जाज करना जरूरी है, यह मेरा काम है अगर तुम मुझे जेल नहीं जाने दिना चारती हो, तो मुझे तुम्हारी जाज करनी होगी इसके साथ, तो तयार हो जाओ नहीं, बेतर होगा तुम कैदी कवचार करो खरीज प्लीज वो बिमार लग रहा है देखो, वो यहाँ है डॉक्टर, जाओ उसे देखो क्या अपर? हाँ, सच में मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है लगता है वो सच में बिमार है मैं तुम्हें परिशान नहीं करूँगी एनिमा एक मीजी मामला है देखो, एंडी मैं तुम्हारे दोस्त को ले आई हूँ तुम्हें इसे मिलकर खुशी होगी तो कैसा लगा? यही तुम्हारा दोस्त है ना? दोस्त? नहीं यह एक बिल्ली है और मेरे दोस्त तो लगता है मुझसे गलती हो गई लेकिन चिंता मत तो मैं फिर आउंगी ठीक है तुम आजाना पर अभी जाओ मुझे बिल्लियों से अलर्जी है ठीक है तुम्हें परिशान मत हो अब मेरे पास एक स्वादिश लंच है बिल्ली कहां से आगे? कोई बात नहीं बिल्ली मुझे माफ करो लेकिन मुझे तुम्हें घर से बाहर निकालना होगा जाओ यहां से अरे लगता है किसी ने हमें देख लिया है जब प्रिलीस को होश नहीं आता हमें यह से निकल जाना चाहिए अगली बार सोट बदलना होगा वाव नवस्ते मैं सफाई करने आई हूं मुझे जाने दो नहीं सबसे पहले मुझे तुम्हें अच्छी तरह से चेक करना होगा वो सकता है तुम्हों खतरना की आवेद समाल लाई हो मैं सिर्फ एक क्लीनर हूं कुछ मिला नहीं लेकिन अभी कुछ कहना जल्गवादी होगा तुम्हें कित क्याट चाहिए मेरे पास है वाव वाव बहुत धन्यवाद है लेकिन यह मत सोचो के काम से ज़्यादा चौकलेट मेरे लिए जरूरी है मुझे दिखाओ बाल्टी में क्या बाल्टी में कुछ भी नहीं है अभी क्या करूँ बिल्कुल सहीब आप मेरे साथ क्या कर रहे है मेरे पास आपकी जैसे दस और धर है इसलिए मुझे दिस्टाब मत कीजिए क्या हो रहा है ठीक है बहार निकलो कम से कम सफाई तो होगी नहीं धन्यवाद एंडी मैं तुमारे दोस्त को ले आई हुए तीनों मिल गए कबाल तीन? लेकिन वह तुस्से पेख ही है नहीं हो सकता मुझे तीन सुनरी मचलियां मिली थी है मचली? मचली को दोस्त कौन कहता है? यह नहीं है मेरे दोस्त चुप रहो पलीस आ रही है मचली को छुपाना होगा छिपाना? मैं क्या करूँ? मैं उन्हें कहा रखो अच्छा टॉइलिट में ठीक रहेगा पानी भी है इसमें मचलीया सुरख्चित और स्वस्त रहेंगी उमीद है उसे शक नहीं होगा यहां क्या चल रहा है? सारा पानी भश पर क्यों है? तुम क्यों आई हो? मैं टॉइलिट जा रहा हूँ अरे! मैं तुरण जगह खाली कर देते हैं मुझे विश्वार से जेन मेरे दोस्त को ढूण सकती है मेरा दोस्त इसके बिना मुझे बहुत बुरा लगता है मुझे अपनी कुट्टे की बहुत याद आती है हेलो! मेरा नाम जे.. जेरी है और मैं तुम्हारी तखनीक की जाज करने आया हूँ यह मेरा सुटकेस है, इसे देखो सब कुछ ठीक लग रहा है मैं तुम्हें अंदर जाने दे सकती हूँ, अंदर जाओ लेकिन रुको, सबसे पहले तुम मेरी कुरसी को देख सकते हो यह तूट गया है खुरसी? अहां, ऐसा होता है यहां सब खुट सरल है, हमें चाहिए एक स्कॉच ठेप स्कॉच? हाँ अंदर जाओ फिर से अधिकारियों ने सबसे सस्ते कारिगर को बुलाया है जाओ यहां बस रोशनी की समस्या है क्या तुम बल्ब को इसमें फीट कर सकते हो? क्यों नहीं? मेरे लिए बहुत आसान है अब हमें यह सोचना है कि एंडी तक कैसे पहुचा जाए ऐसा करने के लिए हमें दिवार में एक बड़ा छेट करना होगा इसके लिए एक हतोड़ा चाहिए हाँ, जेल की दिवारे बहुत मज़ूत होती है ठीक है, मेरे पास एक ड्रेल है यह क्या है? लगता है कुछ अलगी करना होगा अब यह काम करेगा वहां क्या हो रहा है? चिंता ना करे बस आपको एक बल्ब डाला है अंत में अंडी अपने दोस्ट को देखीगा मेरे दोस्ट कहां है? वह निश्चित रूप से ऐसे छेद में फिट नहीं होगा क्या? क्या वह एक चूहा है? वाट? क्या हुआ? विवार में चूहा कहां है? आप अहाँ अरे नहीं इससे पहले कि बहुत देर हो जाए भागो नमस्ते मैंने एक खतरनाक अप्राधी को पकड़ा है यह नेवला चोर है हमें उसे एक सेल में रखना होगा वाहर कोई लंबे समय से उसे पकड़ने की कोशिश कर रहा है चलो सेल उस तरफ है मेरा केला कहा है वाहां क्या चल रहा है जे तुमने मेरे दोस को ढून लिया हां वह यहां है अपने दोस को देखकर खुशी हुई दोस्त लेकिन यह नेवला है यह बयानाक है यह मेरा दोस नहीं है यहां क्या हो रहा है एक सेकिंड रुको तुम पुलिस नहीं हो, मुझे तुम्हारे खिलाब कारवाई करनी होगी अरे ओ, मेरे सारे हथियार कहा है लगता ये चोर वाकई में बहुत चालू है यह क्या है ओ, नहीं यहीं सही समय है, माप करना लेकिन हम हमें जाना होगा रुच जाओ, मैं अभी भी तुम्हें पकड सकती हूँ नहीं, तुम नहीं पकड पाओगी, मैं तुम्हें नहीं जोड़ूँगा ओ, मैं तुम्हें नहीं जोड़ूँगी यहलो, केला आज के लिए यही तुम्हारा खाना है हेलो, मैं कैदी के लिए खाना लाया हूँ ओके आशाए के अंदर कोई जानवर नहीं है खाली में किसी ने लेवले को लाने की कोशिश की थी अरे तुम क्या कर रही हो? खाने में जानवर कहां से होगा? यह गलत है हाँ, बिल्कुल क्या में चिकन रख सकती हूँ मुझे बहुत भूख लगी है निश्यत रूप से बॉन है पेटी धन्यवाद, आखिर में खा सकती हूँ एक सकेंड, यह फर कहां से आया? मुझे लगता है कि मुझे पता है एंडी, यह मैं हूँ जेन, मैं तुमारे लिए कुछ लाई हूँ सच्ची है? आखिरकार मैं इंजार करके ठक गया हूँ मैंने दो घंटे तक उसका पीछा किया तुम्हारा दोस तेज और फुर्तिला है यह मेरा दोस नहीं है, यह खरगोस है चुपरा हुखली सारी है मैं सब कुछ समझ गई यह फिर से तुम हो और तुम फिर से जानवर लाने की कोशिश की हो क्या? कौन सा जानवर? कवर के नीचे वे वहाँ है क्या? नहीं वहाँ कोई नहीं है, तुम इसे सावित नहीं कर सकती नहीं हो सकता, अंदर एक जानवर जरूर है कितना होशियार खरगोस है वो मेरे टोपी में चीब लिया था रुको तुम कहां जा रही हो देखो मैं एंडी को देखने आई हूँ मैं उसकी पत्नी हूँ हमारा एक परिवार एक छोटा बच्चा है क्या मैं अंदर जा सकती हूँ हमारा बच्चा अपने पिता को बहुत याद कर रहा है बच्चा? बिल्कुल अंदर जाओ एंडी ने अपने परिवार के बारे में कुछ नहीं कहा एंडी, हे, मैं हूँ फिर से और ऐसा लगता है कि इस वार मैं तुम्हारे दोस्त को आखिरकार ढूण लिया हूँ पुलीस स्टेशन चीडिया घर में क्यों बदल गई है अरे खुटा कहा जा रहा है आओ, बचाओ, मदद करो, मुझे पर हमला किया लिया है एंडी को बहार निकालने का मौका मिल गया और चाविया यही पर है क्या, तुम मुझे बहार निकाल सकती हो हाँ, तुम अभी मुत्फो जाओगे बस सही चावि चुनना है मुझे लगता है, मैं कीज जानवर को कैसे शान्त किया जा सकता है क्या, तुम्हें सॉसिज चाहिए मैं जानती थी, यह काम करेगा अब जाओ, तुम भी अब जेल में जाओगे तुम यहां क्या कर रही हो कुछ नहीं, मैं असल में बस खड़ी हूँ मेरे दोस्त, अब तुम अपने मालिक के साथ रहोगे लेकिन तुम दोनों को जेल में ही रहना पड़ेगा उरे, दोस्त, आकिरकार हम एक साथ है और मैं घर जा सकती हूँ नहीं, तुमने इस पुलिस इस्टेशन को चीडिया घर में बदल दिया था इसके लिए तुमें भी जेल में ही रहना होगा अम मुझे शांती मिलेगी मैं जा रही हूँ खाना खाने अंदर बहुत भीर हो गई है हमें निकालो यहां से जी नहीं, अब आप तुम यहीं आराम करो मारा है, खर कोई बात नहीं कैंडी को ऐसे बॉक्स के अवशक्ता क्यों होगी? वो अपनी कार के साथ क्या करने जा रही है? यह बहुत आसान है मैं अपनी प्यारी कार को सच्ची में कुछ कूल में बदलना चाहती हूँ मैंने सुनाई कि अब हर कोई बार्वी डॉल की तरह गुलावी रंग का फैन है तो क्यों नहीं अपनी गारी को फिर से रंगू? साथ ही मैं इसे बहुत ही नरम और ज़्यादा अरामदायक भी बना दूँगी बढ़िया हो गया और अब बहियों और हेडलाइट्स की देखवाल करने का समय है साधरन डिस्क बहुत बोरिंग है जब यह गुलाबी हो जाते हैं तो यह बहुत ज़्यादा सुन्दर होगा देखो कितना अच्छा है ना और हेडलाइट्स उसके लिए मेरे पास एक और आइडिया है सच्ची में हेडलाइट्स कार की आखे है तो मैं उन्हें लम्मी पलकों से क्यों नहीं सजाती मेरी राय में एक शानदार आइडिया है पीट अब तुम्हारी गाड़ी मेरे तुन्ला में कुछ भी नहीं है ओ तो ऐसा है अब मुझे क्या करना चाहिए ठीक है मैं भी अपनी गाड़ी को सदा सकता हूँ कार की पूरी सर्फेस को कवर करूँगा ओ वाँ देखो वा तुरंट कितनी सुन्दर हो गई उसके बाद डिक्स पर पैड का उप्योग करके उन्हें काला बनाने के लिए भी करता हूँ सची में यह मस्त है लेकिन यह सम नहीं है मुझे कार पर डेकुरेशन को चिपकाने की भी जरुवत है उदारन के लिए गोल्डन स्पाइक्स बहुत अच्छे लगेंगे बस पहियो पर सकल की तरह वाँ पीट तुमने अपनी कार का क्या किया मैंने इससे अपग्रेड किया है क्या तुम्हें जलन हो रही है क्या तुम मेरे साथ सवारी करना चाहती हो क्या तुम्हें लगता कि मैं इतनी असानी से हार मारूंगी ऐसा बिलकुल नहीं है एक्स्टेरियर काफी नहीं था तो हमें अंदर से निपटनी की जरुवत है पहली चीज मुझे स्टेरिंग मिल को सजानी की जरुवत है यहना केवल जादा सुन्दर होगा वेलकि बहुत जादा सुविधा जनक भी होगा अब मुझे सीटों को गुलावी फड़ से ढखना होगा चलो चलती हूँ देखो यह कितना महंगा लग रहा है और मिरन के नीचे एक खिलोना कुछ और गुलावी हाँ, इधर अंदर से भी मेरी कार अब अंदर से भी ग्लैमरस लग रही है आखरी टच एक चमकदार रीबन है वेगवार फिर आपको बताएगी कि मुझे कौन सा रंग सबसे ज़ादा पसंद है ऐसा लगता है कि कैंडी ने कार के इंटिरियर को सजाए है मैं भी नहीं रुक सकता ठीक है, मेरे पास कुछ चीजे है मुझे लगता है कि वे मेरी गारी को सजाने के लिए काफी है चलो उस चेन से शुरू करे जिसे मैं स्टेरिंग विल के चार ओर लपेटूंगा जरा देखो, यह कितना कूल हो गया है लेकिन यह इतना ही नहीं है अगली चाल, गियर शिफ्ट लेवर पर स्कल होगी स्कल हर जगा है, ऐसा ही होना चाहिए उन्हें आइने के नीचे भी लटकाया जा सकता है देखो कि यह कितना क्रूर और कूल दिखता है लेकिन स्कल वहाँ खत्म नहीं होती है स्टेरिंग विल पर एक क्यों नहीं अब मैं सभी गुजरने वाली ड्राइवरों के सामने कितना मस दिखूंगा मैं कितना होश यालू क्या पीटने भी इंटिरियर को सजाया है मैं वेव वेव कुफ और डरावनी खोपरी फिर से ठीक है, मेरी कार अभी भी ज़्यादा सुन्दर है यह मनोरंजन के भारे में सोचने का समय है जब तक कार खरी है, इसके आसपास का जगा योगा हॉल में बदल सकता है मेरे पास वह सब कुछ है जो मुझे चाहिए एक मैट, पानी और यहां तक एक मॉनिटर जिस पर मैं क्लास देखूंगी ठैट, चलो, शुड़ हो जाओ ओ, सुनो कैंडी, हम भी योग करना चाहते हैं, क्या मैं कर सकती हूँ? बेशक, यह एक साथ ज़्यादा मज़े दाल होगा यह स्वादिश्ट, रुको, लड़कियां वहां क्या कर रही है? मैं यहां बर्गर खा रहा हूँ, और उनोनों कुछ किलो वजन कम करने का फैसला किया? नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दे सकता मैं भी अपनी कार से एक असली जिम बनाऊंगा मेरे पास उप्यूग टूल्स का एक पूरा बॉक्स है जंबल के बिना जिम क्या होता है? बहुत भारी है नहीं, मेरे पास काफी डंबल है लड़कियों को मस्कुलर लोग पसंद है मुझे कसरत करने की जरुवत है अरे पीट, अगर हम तुम्हारे साथ यहां कसरत करते हैं तो तुम्हें कोई आपती नहीं होगी है न? बिल्कुल नहीं, चलो एक साथ करते हैं अच्छा ओ, ऐसा लगता है कि पास में हैंसम लड़के है शायद हमें उनसे मिलना चाहिए तुम कहां जा रही हो? मेरे बारे में क्या? मैंने नहीं सुचा था कि मेरी सभी दोस मुझसे इतनी जल्दी धोका दे देंगी लगबग हरा दिया है हाँ, हाँ, और यह, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता हमेशा की तरफ बैटरी सबसे खराब समय में खत्म हो गई लेकिन मुझे पता है कि एक फोन को किस के साथ बदलना है मैं अपनी गाड़ी के डिक्की में गेमिंग क्लब क्यों नहीं बनाता? एक बड़ी टीवी यहाँ पूरी तरह से फिट होगा जिस पर मैं खेलूंगा हाँ बस यहाँ इसे रगभिया और इसके बाद कंसोल और जॉयस्टिक का उप्योग किया जाएगा लेकिन मुझे कहीं बैटने की भी चरुवत होगी यहाँ यह बीन बैक्स कुर्सिया की तरह फिट होगी हाँ यह यहाँ अच्छे रहेंगे मैंने एक जॉयस्टिक लिया और एक कुर्सी पर बैट गया खेल चालू कर दिया यही असली स्वर्ग है वाव पीट तुम एक जीनियस हो मेरे साथ बैठो हमें एक साथ खेलेंगे हाँ आजाओ वहाँ इतनी सारे लोग क्यों है फीट ने एक गेम जुन बनाया ओ मैं फिर से अकेली हो हाला कि मुझे पता है कि मुझे हर किसी को कैसे लुभाना है जल्दी वे खुद इन खिलोनों से ठक जाएंगे और वे निश्चित रूप से आगे बढ़ना चाहेंगे तो मैं उनके लिए एक कॉंसर्ट वेन्यू का है जो नहीं करती मेरे पास वास सब कुछ है जो मुझे चाहिए यहां तक कि एक बिस्को बॉल भी है जरा देखो यह कितने सुन्दर है वाँ अद्बूत पार्टी शुरू हो गई है यह डैंस का समय है वाँ कैंडी यह असलिट इसको है यह डैंस करने का समय है सबी ने मुझे छोड़ दिया मुझे पीट के लिए दुख हो रहा है सुनो पीट, हमारे साथ डांस करनी आओ, यह बहुत मज़ेदार है अच्छा ठीक है, मेरे पास एक बहतर आइडिया है देखो, मेरे पास विशेशरू से तुम्हारे लिए गुलावी जॉयस्टिक है क्या हम एक साथ खेले? हाँ, चलो साथ में खेलते है यह बहुत अच्छा है, बहुत मज़ा आ रहा है पीट, मुझे पता चल गया कि तुम बहुत प्यारे हो कैंडी तुम भी, मुझे खुशी कि हम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान पाए मैं कास्ट के अंदर कैंडी भर दूँगी और कोई भी नोटिस नहीं करेगा ओ, वो आ रही है तो हमारे पास यहाँ क्या है? कोई कैंडी मिली? बिल्कुल नहीं और अगर यहाँ है हाँ, मैं यह जानती थी कैंडी का एक पूरा ढेट क्या तुमने साइन नहीं देखा? अस्पताल में कोई कैंडी नहीं मुझे यह सब तुमसे दूर ले जाना होगा सब कुछ, इसे वापस दो और मुझे यह फिर से नहीं देखने चाहिए मैं यह कैंडी के बिना कैसे रह सकती हूँ? हाँ, वाँ वे कितने साधिस्थ है और वाँ मुझे और चाहिए अरे नहीं, वे खत्म हो गया है आइडिया मैं अब अपने दोस्तों को लिखूंगी वे मदद करेंगे ओ, मैसेज यह कैंडी से है क्या? क्या वा कैंडी के बिना है? हमें उसकी मदद करनी है मैं एक बैक पैक और इन सभी कैंडीस को ले जाओंगी अब यह जाने का समय है और यहाँ अस्पताल है अरे, रुको तुमने यह साइन देखा? यहाँ कैंडी लेकर नहीं जा सकते आरे, ठीक है यह लोग भी ना ओ, पेशेंट, हेलो आपका बच्चा कैसा है? बेशक, अंदर आईए यह एक आइडिया है शुरू करने के लिए मैं अपनी वेश बदल लूँगी क्या गुलावी रंग मुझे सूट करता है? और अब मैं सारी कैंडी अपनी बैग में रख दूँगी और अब मैं इसे अपनी जैकेट के नीचे पहनने जा रही हूँ मैं जल्दी मा बनने वाली हूँ हेलो, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? ओ, क्या आपको एक बच्चा होने वाला है? बेशक, अंदर आओ यहां मैं अंदर हूँ क्या? क्या अजीब लड़की है? आ, सूजी, यह तुम हो? मैंने तुम्हें नहीं पचाना हाई, तुम्हारे पेट को क्या हुआ? क्या हुआ बैक पैक है? और अंदर क्या है? कैंडी, हुरे, तुम सबसे अच्छी हो ओ, मुझे M&M चाहिए मैं उन्हें बहुत पसंद करती हूँ हेलो, नहीं, खाना नहीं मुझे दे दो, अब बहतर है और अब तुम जा सकती हो अगला कौन है? अक्या, अक्या हुआ? हम उसे खो रहे हैं हमें तदकाल ओपरेटिंग रूम में जाने के जरुवत है ओ, बेचारी लड़की, वह सची में बिमार है जल्दी करो, तुम किसले खड़ी हो? आगे बढ़ो तुम्हारे साथ क्या हुआ? अरे नहीं, सूजी तुम्हें क्या हो गया है? अ, क्या तुम बिमार हो? चिंता मत करो, मैं ठीक हूँ हेलो, यह एक भेज है कैंडिस के लिए बहुत सारी चीजे है चलो, खाते है गामी बेर अच्छे है कोई कैंडी नहीं इन चिप्स का क्या करे? आइडिया तो यह चिपाने का समय है एक डॉक्टर का कूट स्लीप्स कॉलर और निश्चित रूप से एक बैच मैं तयार हूँ नमस्ते मेरी दोस्त मैं अपनी शिप्ट के लिए आई हूँ ओ, हुरे हाखिरकार गुड लग अहाँ, अहाँ, बाई यह मेरे लिए समय है ओ, क्या आप साइन नहीं देख रहे है कोई ट्रेट्स नहीं यह सही है, इसे यहाँ दे दो यह मेरे काम आएगा, चलो ओ, नर्स हाँ, यह मैं हूँ क्या तुम्हें पता नहीं चला सोजी, हेलो दोस्त तुम्हारे पास वहाँ क्या है ओ, वाओ, इतने सारे कैंडी कूल, मुझे ट्विक्स बहुत पसंद है यहाँ, कितना स्वादिश्ट मैं हमेशा तुम्हारी मदद के लिए यहाँ हूँ तुम कौन हो ओ, अच्छा, अब मैं तुम्हें दिखाऊंगी यह मेरे लिए जाने का समय है तुम कहां जा रही हो ओ, मैं उसे अभी सबक सिखाऊंगी रुको ओ, मेरे सिर में दर्द हो रहा है क्या तुम्हारे पास सिर दर्द के लिए कुछ है? मुझे ततकाल कुछ आइडिया की जरूत है यह सही है यह कैंडी काम करेगा यहाँ, यहलो नया दवा है, इसे ले लो मुझे आशा हुआ नहीं समझेगी स्वादिश्ट गोलियां ऐसी नहीं होनी चाहिए यह कैंडी है तुम डॉक्टर नहीं हो उप्स, मुझे लगते हैं मुझे जाना चाहिए क्या, यहां रुक जाओ तुम उसे कहां ले जा रही हो क्या आप देखनी सकती, वो चल नहीं सकती है ओ, मुझे माफ करना, बेशर्ण आगे बढ़ो, बेचारी लड़की एक मिनट रुको यह क्या है, यह कैंडी का एक ट्रेल है अभी रुक जाओ मैं यह जानती थी यहां से निकल जाओ और अपनी दोस्त को मत भूलना बेशर्म हैलो मेस आपके पीट के पीछे वो क्या है आँ, यह एक सुन्दर फूल है यह तुम्हारा है मुझे अपने हाथ को किश करने दो तुम सुन्दर हो मैं अपने आखे अटा नहीं सकता ओ, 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 वाँ मैं ऐसा नहीं कर सकता विशेश रूप से ऐसी सुन्दर था के सामने ओ, वो बेहोस हो गई और यह मेरे दोड़ने का समय है हैलो दोस्तो देखो कौन आया है और देखो मैं क्या लेकर आई हू कैंडी केक पूरी टोपी कूल मुझे गमी बेयर बहुत पसंद है मैं उन्हें खाऊंगी वो, यह बहुत स्वादिस्ट है सोजी, तुम जीनियस हो मेरे पास यहाँ एक हाथ है और मैं अंदर कैंडी डालूँगी सूपर और अब फ्राक्चर के लिए एक पट्टी मैं अपनी बाग को अपनी स्लीव में चिपाऊंगी और इसे यहां रखूंगी परफेक्ट प्लान खेंड, चलते हैं हलो, मेरा हाथ तूट गया है ओ, कितना धरावना क्या यह निश्च तूटा हुआ है ओ, मुझे माफ करना मेरे यह मतलब नहीं था बेशक अंदर आओ मैं देख रही हूँ कि तुम बहुत दर्द में हो सूजी तुमने अपना हाथ तोड़ लिया बिचारी अरे नहीं, देखो तुमने अपना हाथ क्यों निकाल दिया क्या, क्या हुआ, असली नहीं है कैंडी बहुत बढ़िया कितना अच्चा मेरे उपर एक हाथ मुझे लगता हमने उसे डरा दिया